एक्ट्रेस सनी लियोनी अक्सर सुर्खियों में रहती हैं। वो अक्सर बॉलीवुड में लाइमलाइट बटोरती रहती हैं। इस समय वो तनुज विरवानी के साथ डेटिंग रियलिटी शो एमटीवी स्प्लिट्सविला X5 excuse me please को होस्ट कर रही हैं। इसी के साथ हाल ही में आए एपिसोड में सनी लियोनी ने अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर बात की और उन्होंने बताया कि उनके एक्स पार्टनर ने उन्हें धोखा दिया था। जी हाँ, इसके बारे में जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहिए। सनी लियोनी ने बताया कि उनके एक्स पार्टनर के साथ उनकी सगाई तक हो चुकी थी। सनी लियोनी को बिग बॉस फाइव में देखा गया था। इसके बाद महेश भट्ट की फ़िल्म जिस्म टू से बॉलीवुड में डेब्यू किया। आज सनी लियोनी इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बना चुकी हैं। उनके लाखों दीवाने हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सनी लियोनी की शादी से दो महीने पहले उनके एक्स पार्टनर ने उन्हें धोखा दिया था। क्या थी वजह और क्यों हुआ ये सब, आइए आपको ये सब बताते हैं। उनके बॉयफ्रेंड ने उन्हें शादी से दो महीने पहले बताया था कि वो उनसे प्यार नहीं करते हैं। सनी लियोनी ने कहा, अपने पति से मिलने से पहले मेरे भी एक बार सगाई हो चुकी है। मुझे लग रहा था कि कुछ गलत है और सचमुच कुछ गलत है। वो मुझे धोखा दे रहा था। मैंने बस उससे पूछा कि क्या वो अब मुझसे प्यार करता है और उसने कहा नहीं, मैं अब तुमसे प्यार नहीं करता। ये हमारी शादी से दो महीने पहले की बात है। हवाई डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए सभी तैयारियां पूरी हो गई थी, ड्रेस भी फाइनल हो गई थी। ये मेरी जिंदगी का सबसे बुरा एहसास था। दरअसल शो में सनी लियोनी एक कंटेस्टेंट देवांगनी को समझा रही थी। इसी दौरान उन्होंने अपने पुराने रिश्ते के बारे में बात की। इसके साथ ही उन्होंने एक्स पार्टनर से धोखा मिलने के बाद अपने पति के बारे में खूब तारीफ करी। उन्होंने कहा कि ऊपर वाला कुछ मैजिकल चीजें करता है और किसी फरिश्ते को भेजता है। मेरे पति जो मेरी माँ के निधन के समय मेरे साथ मौजूद थे, मेरे पिता का निधन हुआ तब भी वो मेरे साथ थे और तब से लेकर आज तक वो मेरे साथ ही हैं। ऊपर वाले के पास तुम्हारे लिए एक बेहतरीन प्लान होता है जो तुम डिजर्व करते हो। क्या आप जानते हैं कि सनी लियोनी का असली नाम क्या है? अगर नहीं जानते हैं तो आपको बता दूं कि सनी लियोनी का असली नाम करणजीत सिंह वोहरा है। जी हाँ, उन्होंने साल 2011 में डेनियल वेबर से शादी की थी। अब कपल के तीन बच्चे हैं जिनका नाम निशा, अशर और नोह है। सनी लियोनी अक्सर सोशल मीडिया पर अपने बच्चों और पति के साथ तस्वीरें शेयर करती रहती हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी इस पर आपकी अगर कोई राय है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी जानकारी आप तक और हम पहुंचाते रहें।